हेलो फ्रेंड्स, सो ये एक्सरसाइज वन का क्वेश्चन नंबर थर्ड है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता क्या है कि किसी परेड में 616 सदस्यों की एक सेना की टुकड़ी है, ओके, जिसे 32 सदस्यों वाले जो एक बैंड है उसके पीछे मार्च करना है। दोनों समूहों में समान संख्या वाले स्तंभों को मार्च करना है, ठीक है। मतलब कहने का मतलब यह हुआ कि एक सदस्य जो है, मान लो कि एक ग्रुप है ए जिसमें 616 लोग हैं एंड ग्रुप बी है जिसमें 32 लोग हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि इन दोनों को समान इक्वल लाइन में खड़े होना है, ठीक है। जो 32 वाले लोग हैं, मान लो कि ये दो लाइन बनाते हैं, ठीक है, एंड जो 616 वाले लोग हैं इनको भी दो ही लाइन बनाना है, ठीक है। तो जो 32 वाले लोग हैं एक लाइन में कितने लोग होंगे, 16, इसमें भी 16। तो ये भी कंडीशन है कि जो नंबर ऑफ़ पीपल होंगे लाइन में वो इक्वल होना चाहिए दोनों में। इसमें कितने लोग हो जाएंगे, इसमें हो जाएगा 308 एंड 308, ठीक है। तो क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि कितने नंबर ऑफ मैक्सिमम कॉलम हम बना सकते हैं, ये जो कॉलम बनेगा कितने बना सकते हैं। जैसे 32 को है, दो कॉलम हमने बनाया तो दो कॉलम में कितने कितने लोग आ गए, सोलह सोलह लोग आ गए। यदि हम चार कॉलम बनाते हैं तो कितने लोग हो जाते हैं, चार कॉलम बनाते हैं तो एक कॉलम में कितने लोग हो जाएंगे, इसको चार से डिवाइड करेंगे ये आठ हो जाता। उसी तरीके से 616 को यदि हम चार कॉलम में डिवाइड करते हैं तो एक कॉलम में कितने लोग आएंगे, तो इसको भी चार से डिवाइड कर लेंगे, 616 को छः सौ सोलह को चार से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, वन बार में जाएगा फोर टू वन जाएगा फाइव टाइम में, एंड ये हो जाएगा ट्वेंटी जीरो वन सिक्स, ये आ जाएगा फोर, यानी कि एक कॉलम में इसमें वन हंड्रेड फिफ्टी फोर पीपल आएंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्वेश्चन ये है कि हमें मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम निकालने हैं, किस तरीके से कितने कॉलम बनेंगे जो कि दोनों में उतने ही कॉलम बनने चाहिए और दोनों में नंबर ऑफ पीपल क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, यदि हम इसका फैक्टर निकाल लें दोनों का तो हमारे पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। दोनों का मैक्सिमम फैक्टर निकाल लें तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो हमें क्या करना है, हमें हमें इसका एच सी एफ निकालना है, ओके। तो ये आप क्वेश्चन, ये आप आंसर में मत लिखना, ये जस्ट आपको समझाने के लिए था। तो इधर मैं जो सॉल्व कर रहा हूँ आप उसे नोट कर सकते हो। तो सिंपली हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे to find the maximum number of column We have to find we have to find the HCF of 32 and 616। Okay, हमें ये करना है, ठीक है। तो इन दोनों का हमें एच सी एफ निकालना है and H C F, H C F हम कौन से विधि से निकालेंगे, यूक्लिड डिवीज़न लेमा के थ्रू निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बाई यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम से। तो यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम क्या होता है आपका, A is equal to B Q plus R, where जो आर की वैल्यू होती है जीरो से बड़ा और उसके इक्वल होता है बट लेस देन बी होता है। ये हमारा होता है यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम, ठीक है। तो आप यहाँ से देख सकते हो कि इसमें अब जो 32 है, ठीक है, तो इसमें से जो छोटा है उससे हम क्या करते हैं, उसको हम जो छोटा होता है उसको हम डिवाइजर मान लेते हैं एंड जो बड़ा होता है उसको हम क्या मान लेते हैं, डिविडेंड मान लेते हैं, ठीक है। तो ये कितने बार में जाएगा, वन टाइम में जाएगा, तो यहाँ पे लिख देंगे हम 32, ठीक है। 11 में से 9 गया कितना होगा, 11 में से 2 गया 9 एंड ये हो गया 5, 5 में से 3 गया 2, ऊपर से आया क्योंकि ये 32 जो है 29 से बड़ा है तो ऊपर से यहाँ पे हम 6 लेंगे, ठीक है। तो अब ये कितने टाइम में जाएगा, इसको 32 ना मान के आप इसको 30 मान लो, और 30 से यदि 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 300 हो जाएगा जो ज़्यादा है, तो इसे हम 9 से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो 9 से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा, नौ दूना अठारह का आठ हासिल एक, और नतिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, ओके। ये होएगा 0 एंड ये हो जाएगा भी 0, 16 में से 8 गया, ये हो गया 8, ओके। तो ये जो अब रिमाइंडर है, ये अब जो रिमाइंडर है, अगर, अगर रिमाइंडर हमारा 0 नहीं होता है तो इसको अगेन हम क्या करते हैं, रिमाइंडर को हम मान लेते हैं डिवाइज़र एंड जो हमारा डिवाइज़र था उसको मान लेते हैं डिविडेंड। तो ये हो गया 32, इसको डिवाइड करेंगे कितने बार में जाएगा ये, आठ चौका बत्तीस, ये हो गया 0। तो अब हमारे पास जो रिमाइंडर है वो क्या हो गया, 0 हो गया। तो यहाँ पे हम इसको लीव करेंगे, इसको हम यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम पे बैठा देते हैं। तो यहाँ पे आपका, अ, जो डिविडेंड है वो कितना है, छः सौ सोलह, छः सौ सोलह एंड जो डिवाइजर है कितना है, 32, मल्टीप्लाई उन्नीस एंड जो रिमाइंडर है, रिमाइंडर कितना आ गया हमारा, जीरो आ गया। ओके, सॉरी यहाँ पे एट आएगा रिमाइंडर, प्लस एट। अगेन हमारे पास जो रिमाइंडर है वो नॉट इक्वल टू जीरो है, ये जो रिमाइंडर है नॉट इक्वल टू जीरो है, तो क्या करेंगे हम इस वाले भाग को देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारे पास, थर्टी टू क्या हो गया, डिविडेंड हो गया थर्टी टू एंड डिवाइजर हो गया eight, so eight multiply quotient, quotient हो गया फोर प्लस रिमाइंडर जीरो। तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, रिमाइंडर जो हो गया जीरो हो गया। तो अब ये आगे प्रोसेस नहीं करेंगे। तो जहाँ पे हमारा रिमाइंडर जीरो होता है उसका जो डिवाइजर होता है वही हमारा एच सी एफ होता है। तो यहाँ पे जो एच सी एफ था ये क्या हो जाएगा आपका, एट हो जाएगा। सो यहाँ पे हम लिख सकते हैं maximum number of column, maximum number of column will be eight. Okay, maximum number of column कितना हो जाएगा हमारा, एट हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.